NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT.
बहुत खूब सर, आपकी शब्दों की वजह से हम में भी एक आशा निर्माण हुई है। फिर भी सर एक थोड़ा नाजुक सा सवाल पूछ लेता हूँ। उस पर आपने थोड़ा कहा है, लेकिन स्पेसिफिकली उस पर कुछ बोल सकेंगे तो अच्छा होगा। शिक्षक के तौर पर एक विचार ऐसे हो सकता है कि अब तक मेरे पास बहुत सारे उपक्रम आए और गए, बहुत सारे प्रोग्राम आकर गए, जैसा चाहिए वैसा सक्सेस मिला नहीं और कोई प्रोग्राम सस्टेनेबल भी नहीं था। जो प्रशिक्षण उनको देंगे या जो काम वो इसमें करेंगे उनको यश मिलेगा, इसकी गारंटी क्या है? ये आप कैसे बोल पाओगे? अधिकांश प्रशिक्षण में ये कहा जाता है कि जो हम कहेंगे उसी पद्धति से करेंगे तो ही यश मिलेगा। जैसा पहले बताया, बहुत सारे लोगों को लगता है छात्र नहीं सीखे क्योंकि शिक्षकों ने मेहनत नहीं की। प्रशिक्षण से यह अपेक्षा होती है कि शिक्षकों ने और मेहनत करनी चाहिए। यह पहले के जो पारंपरिक प्रशिक्षण थे कि हम जो कहेंगे वही करना और ज्यादा मेहनत करना। प्रशिक्षक यह कहते थे कि वही होशियार है, हमको ही समझता है, तुम्हें कुछ नहीं आता है, कुछ नहीं समझता है, हम जैसा बोलते हैं वैसा कीजिए। देखिए, अगर दो लोग समान हैं तो एक दूसरे से ऐसे कहने की जरूरत क्यों करनी है? और दूसरी बात यह है कि आप कम मेहनत करते हो, ऐसा कहा जाता था। अधिक मेहनत कीजिए, ज्यादा क्लास लीजिए, स्कूल के पहले और बाद में क्लास लीजिए, ऐसा बोला जाता था। ऐसा कहने वाले खुद क्या कर रहे थे? सामने भी तो इंसान ही बैठा था। ये ऐसे क्यों कर रहा है, खुद तो कुछ नहीं करते और हमें कहते हैं। जैसा हमने पहले ही बताया कि हर कोई इंसान कम मेहनत में अधिक परिणाम चाहता है। पहले के शिक्षण मानवता के विपरीत थे। अब की बार प्रशिक्षण में हम ये कह रहे हैं कि तुम्हें परिणाम चाहिए तो तुम परिणाम के लिए काम करो, अधिक मेहनत करने से नहीं, लेकिन स्मार्ट वर्क से। No hard work. Smart work कैसे करना है यह हम आपको स्पष्टता से कह रहे हैं। कम मेहनत करके अगर किसी को परिणाम मिल रहा है तो वो छूटने वाला या सस्टेनेबल नहीं होगा। ऐसे विचार करने का मुझे कोई कारण नहीं समझता है। हमने पहले ही बोला 16% लोग शायद ऐसे रह जाएँगे, लेकिन यह सस्टेनेबल होगा ऐसा मुझे लगता है। देखते हैं क्या होगा।
ठीक है सर। सर, आपके साथ चर्चा करके हमें बहुत अच्छा दिशा निर्देश मिला है। हमारे देखने वालों को भी मिला होगा और उनको विश्वास भी आया होगा कि हम ऐसा कर सकते हैं और परिणाम ला सकते हैं। आदरणीय सर, आप यहाँ पर आए और शिक्षकों के साथ संवाद किया। इस वीडियो के माध्यम से वीजेएनटी स्कूल के शिक्षकों से संवाद साधने के लिए आपका मनपूर्वक अभिनंदन। बहुत बहुत धन्यवाद sir. Thank you so much. Thank you Nilesh, thank you.